दोस्तो अगर हम आपसे ये पूछें कि आज के समय में किसी के अंदर इंसानियत है तो आपका जवाब होगा नहीं क्योंकि आज लोग लोगों को मुसीबत में देखकर उनकी मदद नहीं करते बलकि उन्हें मुसीबत में देखकर उनका मजाग बनाते हैं यहां तक कि अगर आप किसी बड़ी मुसीबत में हो या आपका एक्सिडेंट हो जाए तो लोग वहाँ पर वीडियो बनाने लगते हैं लेकिन आपकी जान बचाने नहीं आते और उसका तमाशा भी बनाते हैं लेकिन आज की हमारी इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ ऐसी वीडियो क्लिप लाएं हैं जिसे देखने के बाद आप यही कहेंगे कि वाकई यह है असली इंसानियत की मिसाल जिन्हें भगवान ने बनाया है और यह किसी भगवान से कम नहीं जो लोगों की उस समय मदद करते हैं जो काफी मुसीबत में होते हैं और उन्हें किसी ना किसी की मदद चाहिए होती हैं तब य lobby करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज के इंट्रस्टिंग वीडियो को शुरुआत करते हैं हमारी इस वीडियो क्लिप से जिसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह ये बुजूर्ग व्यक्ती रोड क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है लेकिन ये रोड इतनी ज्यादा बिजी है कि कोई भी व्यक्ती इनकी मदद नहीं कर रहा लेकिन जैसे ही आर्मी का क अज भी कही न कही इनसानियत जिन्दा है और वो इन सेना के जवानों ने दिखा ही दिया हमारी अगली वीडियो में आप जिस वीडियो को देखेंगे उसे देखने के बाद आप कहेंगे वाकई ये लोग बड़े दायालू है दरसल इस ब्रिज पर इतनी तेज हवा चल रह ही है कि यहां पर जाने वाले दो से तीन बाइक सवार ठीक से बाइक नहीं चला पा रहे क्योंकि हवा के जोंके के कारण उनकी बाइक इधर से उधर जा रही होती है जिस वजह से ब्रिज से गुजर रही दो बसे उन्हें सपोर्ट देते हुए ब्रिज पार करवाती है जैस अब आप इस वीडियो क्लिप को भी ध्यान से देखिए, जिसमें ये महिला, जो कि एक मॉल में साफ सफाई का काम करती है, हाला कि इनके पास सामान खरीदने तक के पैसे नहीं होते, लेकिन जब ये ग्रोसरी सेल में सामान लेने पहुचती है, तब वो शौप कीपर को पैसे दे रही होती है, तब उन्हें लगता है कि उनके पास पूरे पैसे नहीं, आँखों में आशु आ जाते हैं, कि भगवान होते हैं, और मुसीबत में वो हमारे साथ ही खड़े होते हैं, हालकि ये व्यक्ति काफी दयालू था, दोस्तों मा एक ऐसा शब्द है, जिसे सुनने के बाद हर कोई emotional हो जाता है, और इसके पीछे की वजह ये है कि मा जैसा पूर प्तरनाक बिमारी है, जिसकी वजह से ये अपनी मम्मी को कीमो थेरपी के लिए गंजा कर रहा है, आलकि जब ये अपनी मा के सारे बालों को हटा देता है, तब ये खुद गंजा हो जाता है, और खुद की पिक क्लिक करके सोशल मीडिया पर डाल देता है, वाकई, इन दोनो मा बेटे के प्यार ने तो हमें भी इमोशनल कर दिया, और अब इनके लिए एक लाइक और कमेंट सेक्शन में मा लिखना तो बनता है, ये वीडियो बेहद हार्ट टचिंग है, क्योंकि इस बच्चे के पास खुद के खाने के लिए खाना नहीं है, लेकिन जब इसके पास तो ये अपने खाने में से आधा खाना इस बिल्ली को खाने के लिए देता है, और हम आम इनसान खाना होते हुए भी किसी जानवर और इनसानों की भूख को नहीं समझ पाते हैं, लेकिन एक भूखा इनसान एक दूसरे भूखे इनसान को समझ सकता है, वाकई इस हार्ट दरसल ये अपनी साइकल से जा रहे होते हैं, हाला कि इनकी उम्र भी काफी ज्यादा हो चुकी है, और जब ये रोड क्रॉस कर रहे होते हैं, तब ही साइकल से गिर जाते हैं, और यहां मौझूद ये दो व्यक्ति इनकी मदद करते हैं, और इन्हें रोड से किनारे कर देते है ताकि वो वहाँ आने जाने वाली गाडियों से धक्का नखा जाएं। आपने उस वीडियो फुटेज को जरूर देखा होगा, जिसमें एक रेल्वे करमचारी जान पर खेल कर एक बच्चे को बचाता है। उक्त रेल्वे करमचारी का नाम है मयूर शेल के, जो सेंट्रल रेल्वे में बतोर पॉइंट्समें कारे रत है। उन्होंने ये बड़ा कारनामा महराष्टर की राजधानी मुंबई के पास स्थित वनगनी रेल्वे स्टेशन पर किया। बच्चे की उम्र मात्र 6 साल है। वो प्लैट्फॉर्म से फिसल कर रेल्वे की पटरी पर गिर गया था। सामने से ट्रेन भी आ रही थी। ऐसे में मयूर शेलके ने गजब की सूजबूज और चपलता का परीचे देते हुए। चलती हुई ट्रेन के सामने कूद कर ना सिर्फ बच्चे को बचाया बलकि खुद भी प्लैट्फॉर्म पर वापस आई। CCTV फुटेज खुद केंदरी रेल मंत्री पियुश गोयल ने शेर किया। जिसके बाद ये वाइरल हो गया। सोशल मीडिया पर लोगों ने उनकी तारीफ की। जब वो बच्चे को बचा कर वापस प्लैटफॉर्म पर कूदे थे। तब उनके वो ट्रेन के बीच मात्र दो सेकंड की दूरी थी। अब हमारी अगली वीडियो क्लिप में आप देखें कि किस तरह से ये बिल्ली का बच्चा भूखा है और वो एक मीट शॉप पर जाकर खाना मागने की कोशिश करता है। और वहां का ओनर उसे देखकर कुछ खाने को देता है। हाला कि कई बार हमने ये भी देखा है, कई लोग कुट्टे या बिल्ली को देखकर उनकी भूख नहीं समझ पाते और उन्हें वहीं से भगा देते हैं। अब स्पोर्ट्स का शौकीन तो हर कोई होता है, और हर स्पोर्ट्स फिल्ड में प्लेयर्स को चेस करने उनके फैन्स भी स्टेडियम में पहुँचते हैं। ऐसे में इस स्टेडियम में भी जब ये व्यक्ती मैक्च देखने पहुचा, तो क्रिकिट की बॉल सीधा उनके हाथों में आगिरती है। और ऐसे में वहाँ बैठी एक छोटी सी लड़की इसे बड़े ध्यान से देख रही होती है। लेकिन बॉल हाथ में आते ही ये जनाब काफी जोरो शोरो से जश्न मनाने लगते हैं। लेकिन जब वो इस चोटी सी बच्ची को मायूस होते हुए देखते हैं, तो उन्हें बॉल पकड़ा देते हैं। और उसके बाद इस लड़की के चहरे पर जो मुस्कान आती है, वो वाकई इसे काफी खुशिया दे गई होगी। आप जब भी कार बाइक चलाते हैं, तो रोड क्रॉस करते कुछ विकलांग लोगों को देखते हुँगे, जो अपने वीलचेर के सहारे रोड क्रॉस करते हैं, कई बार तो उन्हें कोई मदद करने वाला मिल जाता है, तो कई बार वो मदद के लिए राह देखते रहते और ऐसे में जब ये बुजूर्ग विक्ति रोड क्रॉस करने के लिए राह देख रहा होता है, तभी पास से आ रही कार में से ये जनाब उतर कर, उन्हें रोड क्रॉस करवाने में उनकी मदद करते हैं। वाकई, ऐसे लोग आज के समय में तो बिलकुल ना के बराबर मिलत जो किसी की मदद करते हैं, क्योंकि हर कोई आज के समय में अपने काम से काम रखता है, कि उन्हें अपनी मंजिल तक पहुँचने में बड़ी जल्दी होती है। वैसे दोस्तों क्या कभी आपने किसी आसहाई लोगों की मदद की है, और उस मदद से आपको काफी खुशी हु ऐसा लगा हो कि आपने जो किया है वो सही था, और ऐसा करके आपने काफी अच्छा काम किया है, और आप इस काम से काफी खुश भी हो। आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि असहाई लोगों की मदद करने के लिए भी भगवान नेक बंद बनाता है। तो मि बगवाई!